ये आपकी स्किन की जो है वो बैंड बजाने वाला है और ईचिंग तो मुझे रेगुलरली वन वीक तक हो रही थी। तो इसके ऊपर लिखा गया है कि ये जो सीरम है फॉर ऑल स्किन टाइप्स है। तो रुकिए यहाँ पे। Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Kudrat Kaur. तो गाइज आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ वो है Garnier का vitamin C serum even and matte है ये vitamin C high concentration booster serum, ठीक है। तो मैंने काफ़ी लोगों को इसको जो है वो रिसेंटली यूज़ करते हुए देखा, काफ़ी यूट्यूबर्स को मैंने यूज़ करते हुए देखा है इसको। फिर मैंने सोचा कि चलो मैं भी इसको जो है वो परचेज जो है वो कर लेती हूँ। ये क्लेम करता है कि ये तीन दिन में आपके अगर कोई डार्क स्पॉट्स वगैरह है ये उनको जो है वो क्लियर करता है। पहली बात तो ये है कि ऐसा कोई प्रोडक्ट होता ही नहीं है कि जो तीन दिन में आपके स्पॉट्स वगैरह जो है वो ख़त्म कर कर दे कोई। तो गाइज ऐसी treatment अगर आप ले रहे हो, मतलब ऐसा कुछ अपने फेस पर अप्लाई कर रही हो जिसके आपको चाहते हैं कि आपके फेस जो है वो क्लीन हो जाए, डार्क स्पॉट्स ख़त्म हो जाए, मतलब काफ़ी सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं हमारी स्किन में। तो कोई भी प्रोडक्ट अगर हम अपने फेस के लिए यूज़ करते हैं, कोई भी मेडिकल treatment अगर हम अपने फेस के लिए यूज़ करते हैं या हम डीआईवाई यूज़ करते हैं, कोई भी चीज़ जो होती होती है तो हमें कम से कम तीन महीने तो उसको देने ही चाहिए, उसके बाद ही प्रॉपर रिजल्ट जो है वो आपको मिलेंगे। लेकिन तीन दिन में आपको ऐसा कोई भी रिजल्ट जो है वो नहीं दे सकते हैं। अगर आप रिजल्ट देखना चाहते हैं तो मतलब थोड़े दिन आप यूज़ करेंगे तो थोड़ा विजिबल रिजल्ट आपको मिलेगा, लेकिन प्रॉपर रिजल्ट मिलने के लिए कम से कम आपको तीन महीने जो है इस प्रोडक्ट को जो है वो यूज़ करना पड़ता है। तो I think कि ये जो प्रोडक्ट क्लेम करता है कि ये स्पॉट्स वगैरह क्लियर करता है, मुझे नहीं लगता। तो I think ये सब सेल करने के लिए इन्होंने लिखा हुआ है इसके ऊपर। तो गाइज ये दिखने में कैसा है, ये कांच की बॉटल में है, इस तरीके से वाइट कलर की है और ड्रॉपर है इसके साथ, ठीक है। तो वाइट कलर का ही इसका जो सीरम है वाइट कलर का ही है, ठीक है। और जब आप इसको अप्लाई करते हैं तो आपकी जो है स्किन आप काफ़ी सॉफ्ट सी फील करते हैं और आपकी स्किन को ये जो है वो ग्लॉसी भी बनाता है। एज you can see कि ये मेरे हाथ को जो है वो ग्लॉसी बना रहा है और लगाने में भी आपको इसको मतलब feel you feel good when you apply this serum. तो इसके ऊपर लिखा गया है कि ये जो सीरम है फॉर ऑल स्किन टाइप्स है। तो रुकिए यहाँ पे, I don't think ये जो सीरम है ऑल स्किन टाइप्स के लिए है, क्योंकि मेरी जो स्किन है वो नॉर्मल है, ठीक है। और कभी-कभी हल्की फुल्की ड्राई हो जाती है वेदर की वजह से, बट स्टिल एक्सेसिव ड्राई कभी नहीं होती है, नॉर्मल है मेरी स्किन। तो इसने मेरी स्किन के ऊपर बहुत ही आ, मतलब बुरा असर किया है। जब मेरे पास पहुंचा था, ये मेरे पास आया था, तो तब मैंने इसको तीन चार दिन ना डायरेक्टली अप्लाई किया। जब मैं पहले दिन ही अप्लाई किया ना, एक दो जैसे दाने से हो जाते हैं ना, ऐसा हुआ। मुझे लगा कि शायद ऐसा ही होगा, कई बार हो जाता है वैसे भी।
तो इचिंग होने लगी मुझे उसके ऊपर। तो दो तीन दिन मैंने इसको अप्लाई किया तो मतलब ना वो दाने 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 बढ़ते गए। तो फिर मैंने ना इसको स्टॉप कर दिया। थोड़े दिन मैंने स्टॉप करने के बाद मैं, तो मैंने अपनी स्किन केयर में एक और जो है सीरम वो इंक्लूड किया, एसेंस है ये, वैसे ये भी ख़त्म हो गया, इसका रिव्यू भी करना है। तो मैंने जब इसको इंक्लूड किया तो इसको पहले मैं लगाने के बाद फिर से मैंने ट्राई किया, इसके ऊपर इसको लगा लगाना स्टार्ट कर दिया। जब मैं इसके ऊपर लगाकर मतलब आफ्टर क्लीनिंग टोनिंग के बाद मैं ये लगाना स्टार्ट की, उसके बाद मैंने ये लगाना इसके ऊपर लगा लगाने लगी। तो आफ्टर दैट ये जब मैं इसके ऊपर लगा रही थी, यूज़ कर रही थी, तब तो मुझे कोई भी प्रॉब्लम जो है वो नहीं हो रही थी। जैसे ही ये वाला सीरम ख़त्म हुआ, थोड़ा सा ही बचा तो मैंने इसको रख लिया क्योंकि मुझे इसका जो है वो रिव्यू करना है। एज यू कैन सी इसमें बिल्कुल भी प्रोडक्ट ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम सा है सिर्फ रिव्यू के लिए। तो मैंने इसको छोड़ दिया, तो मैं ये यूज़ करने लगी फिर से कि चलो मैं ये है अभी इसको तब तक मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो वो जब ख़त्म हुआ तो इसको फिर से मैं आफ्टर टोनर के ये मैं यूज़ करने लगी थी डायरेक्ट अपनी स्किन के ऊपर। तो क्या बताऊँ गाइज, इसके इसने मेरी स्किन के ऊपर इतना मतलब बुरा असर किया ना, क्या बताऊँ, मेरे पूरे के पूरे फेस के ऊपर दाने, यहाँ पर दाने, यहाँ पर दाने, यहाँ पर सब, यहाँ पर अभी भी है, बट अभी तो मैंने मेकअप किया है, लेकिन मैं क्लिप आपको जो है वो दिखाने वाली हूँ, आप क्लिप देखिएगा फिर मुझे बताइएगा।
तो गाइज़ आप देख सकते हैं कैसे छोटे छोटे जो दाने हो गए हैं और इतनी ईचिंग थी ना एक वीक दस दिन तक। मतलब ये वीडियो मैंने क्लिप पहले शूट किया था, इसके चार पाँच दिन बाद मैं जो है क्लिप सॉरी वॉइस ओवर कर रही हूँ वीडियो शूट करने के बाद। तब भी मेरी स्किन पर थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की ईचिंग है। तो कोई स्पॉट्स वगैरह में भी इतना जो है इसने जो है वो कोई ख़ास काम नहीं किया है, तो मुझे बिल्कुल भी सूट नहीं किया। अगर आपने इसको ऑलरेडी यूज़ किया है और आपको अच्छा लगा है तो तब भी आप मेरे साथ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। जिनको सूट नहीं किया वो भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा।
तो गाइज आपने देखा वो वाला क्लिप सारे मेरे मतलब अभी तो जो मैंने क्लिप शूट किया है तीन चार दिन बाद वो वाला मैंने क्लिप शूट किया है। तो जब ये स्टार्ट हुआ था बहुत सारे दाने मेरे फेस पर हो गए थे। तो दाने ऐसे हुए थे मतलब खाज कर करके कोई तो बहुत ज़्यादा बड़े बड़े होने स्टार्ट हो गए थे और कुछ तो बहुत छोटे छोटे थे जो मैं सिर्फ ऐसे हाथ से फील कर सकती थी, वो दिखते कम थे या कि जो पर्सन मेरे पास है उसको दिख सकते हैं, लेकिन वीडियो में दिखने मतलब वीडियो में विजिबल नहीं होते वो। तो जो मोटे मोटे हैं तो खाज कर करके ईचिंग कर करके वो रेड होने स्टार्ट हो गए थे। जैसे इचिंग करते हैं रेड होते हैं और वो छिल जाता है उसके ऊपर, वो छील सी आ जाती है ना ड्राई होने की, इस तरीके से हो रहे थे। और ईचिंग तो मुझे रेगुलरली वन वीक तक हो रही थी। आज ईचिंग कम है मुझे बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा मुझे ये बिल्कुल भी सूट नहीं किया। इनफैक्ट मुझे नहीं लगता कि ये जो सीरम है ड्राई स्किन मुझे नहीं लगता कि ये जो सीरम है सेंसिटिव स्किन के लिए काम करेगा। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो stay away from this serum. ये आपकी स्किन की जो है वो बैंड बजाने वाला है, बिल्कुल भी आप इसको यूज मत कीजिएगा। हो सकता है कि किसी किसी की स्किन को सूट कर रहा हो, बट मुझे बिल्कुल भी सूट नहीं किया। हो सकता है कि अगर आप यूज करें आपकी स्किन को सूट कर रहा हो, लेकिन मेरी स्किन को बिल्कुल भी सूट नहीं किया है, जबकि मेरी स्किन जो है वो नॉर्मल है। तो आगे से मैं इस प्रोडक्ट को जो है वो परचेज नहीं करने वाली हूँ। मेरे लिए इसके लिए बिल्कुल भी मतलब मैं रेकमेंड नहीं करूँगी मेरी तरफ से। बाकी आपको अगर सूट करता है, आप परचेज करना चाहते हैं, ट्राई करना सकते हैं, करना चाहते हैं, वो आपकी मर्जी है। इस, इसको भी गाइज मैंने केन्या से ही परचेज किया है, जो इसकी ऑनलाइन ऐप है वहाँ से, और वहाँ से मुझे इलेवन हंड्रेड समथिंग का जो मिला है ऑफर में, ठीक है। तो इंडिया में इसका जो प्राइस है फोर फिफ्टी से फाइव हंड्रेड के इन बिटवीन है। तो गाइज ये थी मेरी आज की वीडियो। तो गाइज अगर आपको आज की ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो don't forget to like, share and subscribe to my channel. See you guys, bye.